Hello guys AirPods Pro second generation USB type C port के साथ लॉन्च हो जाएँगे क्वार्टर थ्री 2023 में, ऐसा मिंग ची क्यू ने कहा है। तो गाइस एयरपोर्ट्स प्रो जो कि कंपनी का सक्सेसर है अपने पहले जनरेशन के एयरपोर्ट प्रो पे, जो कि लॉन्च हुआ था 2019 में, ये रिलीज़ होगा नए मॉडल की तरह, जिसमें यूएसबी टाइप सी पोर्ट होगा इस साल। इन्फॉर्मेशन के हिसाब से जो शेयर की गई इंडस्ट्री एनालिस्ट द्वारा क्यूपरटिनो कंपनी जो होगी वर्क करेगी नए एयरपोर्ट्स प्रो मॉडल पे, जो फीचर करेगा USB type C charging port को, और करंट मॉडल जो है ये फीचर करता है कंपनी के प्रोप्रिएटरी लाइटिंग पोर्ट को। एप्पल का रूमर है कि ये लॉन्च करेगा अपना नया जनरेशन स्मार्टफोन आईफोन 15 और आईफोन 15 प्रो लाइनअप, जो कि यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ आएगा। T F security analyst Ming Chi Kuo ने, जो कि प्रीवियसली लीक किया था डिटेल्स के सेवरल एप्पल प्रोडक्ट्स का, उन्होंने कहा है कि जो एप्पल है प्लान किया है नए version second generation Apple Pods Pro को लॉन्च करने के लिए, जिसमें यूएसबी टाइप सी पोर्ट होगा। क्यों जो है रिस्पॉन्ड किए थे एक कोट ट्वीट द्वारा टिपस्टर का, जिन्होंने क्लेम किया था आई ओ एस 16.4 कंटेन करेगा न्यू एयरपोर्ट्स, जिसमें मॉडल नंबर होगा ए थ्री ज़ीरो फोर एट और न्यू एयरपोर्ट्स भी होंगे जो कि जिसका मॉडल नंबर होगा ए टू नाइन सिक्स एट। अगर एनालिस्ट की प्रेडिक्शन सही होती है तो एयरबड्स प्रो जो होगा वो लॉन्च हो चुका, लॉन्च हुआ था सितंबर 2022 में, जिसके साथ आईफोन 14 सीरीज़ जो स्मार्टफोन्स की थी वो अवेलेबल थी नए मॉडल में, जिसमें यूएसबी टाइप सी पोर्ट था, आया था बाद में। क्यों ने कहा है कि जो नया एयरपोर्ट प्रो होगा ये भी इंटर करेगा, बहुत सारे इसके प्रोडक्शन होंगे सेकेंड या थर्ड क्वार्टर के इसी साल में। और ये पहली बार नहीं है जब एप्पल प्रोडक्ट जो है स्विच करेगा लाइटनिंग पोर्ट की तरफ, हल्के पोर्ट की तरफ, और फेवर करेगा अपने यूएसबी टाइप सी पोर्ट को। कंपनी ने इक्विप कर लिया है अपना आईपैड मॉडल, जल्दी रिसेंट आईपैड मॉडल भी इक्विप किया है, जिसमें सपोर्ट है मॉडर्न यूएसबी कनेक्टर का, जैसे कि सिरी रिमोट में है एप्पल टीवी के लिए। और रूमर्स के हिसाब से जो कंपनी है ये इक्विप करेगी आईफोन 15 मॉडल्स को यूएसबी टाइप सी के साथ, और इसी साल आएगी। क्यूपर्टिनो कंपनी ने पहले बताया था फर्स्ट जनरेशन एयरपोर्ट प्रो के बारे में, जो कि past with MagSafe compatible charging case होगा, लेकिन कस्टमर जो है इसको परचेस कर सकते हैं नए पेयर्स एयरपोर्ट्स प्रो को, और जो चा, चार्जिंग केस नहीं होगा। तो इसीलिए एप्पल जो है प्लान कर रहा है अपडेट करने के लिए अपने अदर एसेसरीज़ को, जिसमें एयरपोर्ट्स होंगे, एयरपोर्ट्स मैक्स होंगे, साथ में यूएसबी टाइप सी पोर्ट होंगे।